किसी ने क्या खूब कहा है बिना संगर्च के कोई महान नहीं बनता बिना संगर्च के कोई महान नहीं बनता पत्थर पर जब तक चोड़न पड़े तब तक वह पत्थर वी भगवान नहीं बनता नमशकार मित्रो राधे राधे स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल डी एमार राशी फल में मित्रो आज हम बात करने जा रहे हैं तुला राशी वाले लोगों की तुला राशी वाले लोगों का पांच दिशंबर दिन शनिवार कैशा रहने वाला है मित्रो आज हम इस वीडियो में आज तुला राशी वाले लोगों का परिवारिक जीवन कैशा रहेगा और उनका प्यार शंबंद कैशा चलेगा बिजिन्स वेपार कैशा चलेगा और उन लोगों का दिन कैशा रहेगा मित्रो आज हम इस वीडियो में आज तुला राशी वाले लोगों का संपूर राशी फल वताएंगे और मित्रो आपकी भी तुला राशी है तो वीडियो को पूरा देखें मित्रो आज शनिवार है शनीदेव माराज का दिन है घर में रहकर शनीदेव माराज की पूजा अर्चना करें मित्रो और कमेंट में जई शनीदेव माराज लिखें शनीदेव माराज आपकी शवी मनुकामना पूरी करेंगे मित्रो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लें ताके हमारी वीडियो आप तक शब से पहले पहुँचे मित्रो अब बात करते हैं आज की चार्ड़क की निते ग्यान के बारे में आज चार्ड़क की जी कहते हैं सिच्छा मनुश के जीवन में बहुत माइने रखती है जो मनुश अच्छित्त होता है वह कभी सफलता की और नहीं बढ़ पाता सिच्छा मनुश को एक संसकार सिकाती है जो ब्यक्ते अपनी संतानों को अच्छी सिच्छा प्रदान कराएगा वही योग कहलाएगा अपनी संतान को अच्छी सिच्छा प्रदान करने पर आएगा वही मान शमानवा प्रशदी के लायक होगा चारिकी जी कहते हैं हर माता पिता को अपनी संतान को अच्छी सिच्छा और शंशकार देने चाहिए माता पेता यदि अपनी शंतान को सिच्छित करेंगे तो संतान को कभी भविष्च में परईशानियों का शामना नहीं करना पड़ेगा वविष्च में कभी व्यक्ते अपना परिवार समाल पाएगा वहतर शंशकार रहने से वह परिवार को सही डंग से चला पाएगा मित्रो यही था आज की चाड़ की निती का ग्यान पशंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें अब बात करते हैं आज के पाचंग के बारे में पाचंग पाच दिसंबर दो हजार बीस दिन शुक्रवार है तिथी पंच में नच्छत्र चल रहा है पुनवर्शी रित चल रहा है शरद रितू पच्छ चल रहा है कृष्ण पच्छ आज शुर्य ओदे होगा छे बज़ कर 21 मिनट पर और सुर्यास्त होगा पाच बज़ कर 28 मिनट पर आज का शुबश में दस बज़ कर 21 मिनट से बारे बज़ कर 13 मिनट तक आज का अशुबश में दो बज़ कर 4 मिनट से तीन बज़ कर एक मिनट तक आज तुला राशी वाले लोगों की बागिशाली शंक्या छे है और बागिशाली दिशा दच्छिड है और बागिशाली रंग गुलावी है मित्रो अब बात करते हैं आज के संफूर राशी फल के बारे में रासी कार्य छित्र में नए विकल्प के बारे में सोचेंगे व्यवपार में ब्रदी होगी मनोबल बढ़ेगा शत्र को हान पहुँचेगी चात्रों की प्रत्योगिता में बिजय प्राप्त होगी यात्रा में लाव होगा परिवार शे आज आपको किसी तरह का शयोग की उमीद है इस दिन के अतह शुर्देव का प्रवेश आपकी राशी में होने जा रहा है जबके आपकी राशी में वुद्ध ब्रक गते में लगे हुए हैं इन इस्तितियों में आपकी बुद्धी उल्टी शीदी खूब चलेगी ऐसे मैं मन के छोटे को नियंतर रखने का प्रयाश करें शगे शंबंदी बाई वेहनों से सायोग मिलेगा कारी छेत्रियम में अधिकारियों को इसने और मजबूती आएगी धार्मिक कार्यों और दान पुन्य के लिए काम में रुची रहेगी मित्रो यही था आज की राशी का राशी फल पशंद आया हो तो इलाइक करें शेयर करें शब्सक्राइब करें ओल पर शिलेक्ट कर लें ताके हमारी शबी वीडियो आप तक शबशे पहले पहुचे मित्रो